प्रतिशा चार्ज पंकच कुमार पांडे का आप लोगों को नमस्कार हमारे यूटूब चैनल ग्रह गोचर में आपका स्वागत है इस चैनल के माध्यम से हम सनातन धर्म और संस्कृती से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारियां आप तट पहुचाते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और महत्वपूर्ण जानकारियों का आनंद उठाइए तो चलिए सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग कासी पंचांग के अनुशार आज दिनांग 10 नवंबर 2020 दिन मंगलवार है शक संबत 1942 है और विक्रम संबत 2077 है आज कार्तिक माश के कृष्ण पक्ष की दसमीति थी रात में 10 बज कर 40 मिनट तक है उसके बाद एक आदशीति थी है नचत्र पूरवा फालगुनी नचत्र रात में 2 बज कर 58 मिनट तक है उसके बाद उत्तरा फालगुनी नचत्र है सुर्जोद है आज के दिन 6 बज कर 34 मिनट पर होगा जबकि सुर्जास 5 बज कर 26 मिनट पर होगा आज दिन में 11 बज कर 30 मिनट से रात में 10 बज कर 40 मिनट तक भद्रा है भद्रा के दोरान कई शुबकार्ज नहीं किये जाते हैं आज भद्रा के पहले यानि 11 बज कर 30 मिनट तक बस्तू विक्रय और सस्त्र निर्मान के लिए मूर्त है आज मंगलवार है और मंगलवार के दिन उत्तर दिशा की यात्रा नहीं करनी चाहिए यानि अगर मंगलवार को घर से निकलना पड़े तो आप घर से निकलने से पहले गूर खाकर निकलना चाहिए इससे आपका यात्रा मंगल मैं होगा ये था आज का पंचांग चलिए बात करते हैं आज के राशी फल की लेकिन राशी फल से पहले एक जरूरी बात पंचांग और राशी फल के अलावा सनातन धर्म और संस्कृति से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारियों के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल ग्रह गोचर को सब्सक्राइब अवश्य ही कर लें और जानकारियों का आनंद उठाएं सबसे पहले जानते हैं मेश राशी के बारे में आज के दिन मेश राशी वालों का बहुत बढ़ियां रहेगा घर परिवार के साथ आनंद पुरवक दिन बीतेगा धर्म और अध्यात्म में रूची बढ़ेगी कारोबार में मुनापा होगा जोखिम भरा काम करने से आज के दिन बचें नए काम के सुरुवात के लिए दिन बहुत अच्छा नहीं है आज के लिए आपका लखी नंबर एक है और उपाय करना है ओम हनुमते नमह मंत्र का जाब करें इस चे आपका कल्यान होगा ब्रिश राशी ब्रिश राशी वालों को अब आपका आज का दिन आनंद पुर्वक बीतेगा तन मन से चुस्त दुरुस्त रहेंगे आपके कार्ज निर्धारित रूप से योजना के अनुशार पूर्ण होंगे आर्थिक लाव की शंभावना है छात्रों को ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी वैबाहिक जीवन बढ़ियां रहेगा आज के लिए आपका लकी नमबर है आठ और उपाय करना है हनुमान जी को सिंदुर और घी से लेप लगाएं इससे आपका कल्यान होगा मिथुन राशी मिथुन राशी वालों को आज का दिन आपके लिए सुब फलदाई है घर में शांती और आनंद का वातावरन बना रहेगा आपके अधूरे कार्ज संपन्न होंगे इससे आपको यस और किर्ती मिलेगी आर्थिक लाभ भी मिलेगा अनावश्यक खर्च बढ़ सकता है आज के लिए आपका लकी नंबर है तीन और उपाय करना है हनुमान चालीशा का पाठ करे इससे आपका लाभ होगा और बजरंग वली के कृपा भी आप पे बनेगी करक राशी करक राशी वाले लोगों को आज आपका दिन सांति पुर्वक बीतेगा सेहत को लेकर थोड़ा सावधान रहने की जरूरत है पुराना कर्ज वापस मिल सकता है नई योजना पर विचार कर सकते हैं वाद विवाद को आज के दिन टाल दें ओफिस में किसी से मन मुटाओ भी हो सकता है आज के लिए आपका लकी नंबर है दो और उपाय करना है ओम हनुमते नमः मंत्र का जाप करें इससे आपका कल्यान होगा सिंगराशी सिंगराशी वाले लोगों को आज के दिन आप सारीरिक रूप से बहुत ही फिट और तंदुरुस्त रहेंगे घर के लोगों के शहयोग से अधूरे काम आपके पूरे होंगे सामाजिक कार्जों में बढ़ चड़ कर हिश्चा लेंगे मान सम्मान आपका बढ़ेगा घर में किशी मांगलिक आयोजन की रूप रेका बन सकती है आज के लिए आपका लखी नंबर है पांच और उपाय करना है हनुमान चालीशा का पाठ कन्याराशी कन्याराशी वाले लोगों को आज के दिन भाई बहनों के शाथ प्यार भरा शंबंद बना रहेगा मित्रों स्वजनों के शाथ मुलाकात होगी प्रतेक कार्ज में शफलता मिलने की संभावना है आर्थिक लाव की संभावना भी है समाज में मान सम्मान मिलेगा आज के लिए आपका लखी नंबर है चार और उपाय करना है सुन्दर कांड का पाठ करें इससे आपका कल्यान होगा तुला राशी तुला राशी वाले लोगों को आज आप उर्जा से लबरेज रहेंगे घर और ओफिश में आपकी बातों को लोग ध्यान से सुनेंगे आर्थिक नजरिय से भी दिन ठीक रहेगा एंटिक और जेवर में निवेश फाइदे मंद रहेगा किशी धार्मिक आयोजन में भाग लेंगे आज के लिए आपका लकी नंबर है साथ और उपाय करें लाल वस्त्र दान करें इससे आपका कल्यान होगा ब्रिश्चिक राशी ब्रिश्चिक राशी वाले लोगों को आज का दिन आपके लिए काफी शुब है सारीरिक तथा मानसिक स्वास्त अच्छा रहेगा परिवार के शदश्यों के शाथ आनंद पुरवक समय बिताएंगे स्वजनोशे भेट या उपहार आपको मिल सकता है संतान पक्च की ओर से सुब समाचार मिलेगा आज के लिए आपका लकी नंबर है साथ और उपाय करना है सुन्दर कांड का पाठ करें इससे हनुमान जी के किरपा आप पे बनेगी धनूराशी धनूराशी वाले लोगों को आज का दिन आपके लिए थोड़ा मुस्किल भरा हो सकता है परिवार जनों के शाथ बहस होने की शंभावना है तथा दुख भी हो सकता है वानी पर खास करके आज के दिन थोड़ा संजम रखें या शावधानी बढ़तें मन के आवेश में अंकुस रखना पड़ेगा सेहत को लेकर परिशान हो सकते हैं आज के लिए आपका लकी नमबर है एक और उपाय करें हनुमान जी को चने और गूड का भोग लगाएं इससे आप पे हनुमान जी के किरपा बनेगी मकर राशी मकर राशी वाले लोगों को आज के दिन मित्रोशे मुलाकात होगी जिससे आपका दिन आनंद पुर्वक बीतेगा सामाजिक छेत्र ब्यापार तथा अन्य छेत्र में आपके लिए आज का दिन लाबदाई रहेगा प्रवाश पर्यटन का योग बन रहा है घर में किशी शुब प्रशंग की संभावना है आज के लिए आपका लकी नंबर है आठ और उपाय करें हनुमान चालिशा का पाठ करें इससे आपका कल्यान होगा कुम्बराशी कुम्बराशी वाले लोगों को आज का दिन सुब फलदाई है आज प्रतेक कार्ज में सरलता से शफलता आपको प्राप्त होगी परिणाम शरूप आप मानसिक रूप से प्रफुलित रहेंगे नौकरी में उच्चा अधिकारियों की प्रशन्यता के कारण पदो नत्य के योग हैं आज के लिए आपका लकी नंबर है दो और उपाय करें जरूरत मंद लोगों को भोजन कराएं इससे आपका कल्यान होगा मीन राशी मीन राशी वाले लोगों को मानसिक रूप से थोड़ा परेशान आज के दिन आप रह सकते हैं सरीर में ठकान और आलश्य का अनुभव होगा उच्चा अधिकारियों के साथ साउधानी पुर्वक कार्ज कीजिएगा संतानों के विशय में आपको चिंता रहेगी आज के लिए आपका लकी नंबर है पांच और उपाय करना है गाई को हरा चारा खिलाएं इससे आपका कल्यान होगा ग्रह गोचर में आज के दिन इतना ही कल फिर हम आपके शामने प्रस्तुत होंगे हमारे यूट्यूब चैनल ग्रह गोचर में मुझसे मुलाकात करने के लिए मेरा मुवाइल नंबर है 94311 14375 और दूसरा नंबर है 88 25 17 76 33 किसी भी जोतिशिये शमाधान ही तू कुंडली दिखलाने ही तू या फिर कुंडली बनवाने ही तू एक वारा आप हमसे अवश्य मुलाकात करें तो दोस्तों जोतिशा चार्ज पंकच कुमार पांडे का आप लोगों को प्रणाम कुमार शम्य मुलाकात करें कुमार एक वारा आप हमसे वाराज ही तू